नमस्कार, Jara Hatke Hindi में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, Buddh Purnima 2024, आज हम आपको बुद्ध पूर्णिमा पर कुछ ऐसे उपाय बताएँगे, यदि आप इन उपायों को कर लेते हैं तो आपकी आर्थिक स्थिति बहुत ज़्यादा सुधर जाएगी। पूर्णिमा पर यह उपाय करने से घर में कभी भी आर्थिक परेशानी नहीं आती है। एक बार इन उपायों को आप जरूर करके देखें, लेकिन उपाय करने से पहले आपको अपने मन में सच्ची श्रद्धा जरूर रखनी होगी, तभी ये उपाय कारगर होते हैं। आइए जान लेते हैं कौन से हैं ये उपाय। बुद्ध पूर्णिमा के दिन पीपल के पेड़ की पूजा की जाती है। इसके साथ ही इस दिन पीपल के पेड़ पर जल चढ़ाते हुए मिठाई भी चढ़ाते हैं। बौद्ध धर्म के साथ साथ हिंदू धर्म में भी बुद्ध पूर्णिमा बहुत महत्वपूर्ण मानी गई है। ऐसे में इस बार बुद्ध पूर्णिमा 23 मई गुरुवार को मनाई जाने वाली है। इस तिथि पर आदित्य योग और गज लक्ष्मी योग भी बन रहे हैं। अगर इस दिन कुछ खास उपाय कर लिए जाएं तो हर काम बनने लगते हैं। बुद्ध पूर्णिमा के दिन पीपल के पेड़ की पूजा की जाती है। इसके साथ ही इस दिन पीपल के पेड़ पर जल चढ़ाते हैं, साथ में मिष्ठान चढ़ाते हैं। इस प्रकार यदि आप करते हैं तो धन की देवी माता लक्ष्मी प्रसन्न होती है और घर में किसी भी प्रकार की कमी नहीं होती। आर्थिक स्थिति में सुधार होता है। उसके लिए आपको बुद्ध पूर्णिमा के दिन चंद्रमा को दूध में चीनी और चावल मिलाकर अर्घ देना चाहिए। अर्घ देते समय ओम ऐं क्लीं सोमाय नमः इस मंत्र का जप करते रहें। ऐसा करने से आर्थिक स्थिति में सुधार देखने को आपको मिलेगा। बुद्ध पूर्णिमा की रात चंद्रमा की रोशनी में कम से कम 15 मिनट आपको बिताना चाहिए। ऐसा करना आपके स्वास्थ्य के लिए भी शुभ माना जाता है। धन से जुड़ी समस्याएं हैं यदि आपको, तो इसके लिए बुद्ध पूर्णिमा पर मां लक्ष्मी की पूजा करते समय उन्हें 11 कौड़ियां चढ़ाएं। इसके बाद इन कौड़ियों को एक लाल कपड़े में बांधकर जहां पैसे रखते हैं उस स्थान पर रख दें। इस उपाय को करने से कभी भी धन से जुड़ी समस्या नहीं आती। वहीं पूजा के दौरान मां लक्ष्मी को एकाक्षी नारियल भी अर्पित करें। अगले दिन इस नारियल को अपनी तिजोरी में या फिर अपने पैसे रखने के स्थान पर रख दें। ये उपाय भी करने से आपके घर में सुख समृद्धि और धन धान्य बना रहता है। तो दोस्तों, आज हमने आपको कुछ ऐसे आसान से उपाय बताए हैं जो कि आपको बुद्ध पूर्णिमा के दिन यानी 23 मई के दिन करने हैं। यदि आप ये उपाय कर लेते हैं तो आप खुद देखेंगे कि आपकी आर्थिक स्थिति कैसे सुधरने लगेगी, क्योंकि हमें कुछ उपाय जो कि ज्योतिष और वास्तुशास्त्र में दिए गए हैं। यदि हम इनको बिल्कुल नियम से करते हैं और सच्ची श्रद्धा के साथ करते हैं तो भगवान ज़रूर लोगों की इच्छा पूरी करते हैं, जो भी इन उपाय को सच्ची श्रद्धा के अनुसार करते हैं और पूर्ण विधि से करते हैं। उम्मीद करते हैं कि आज की वीडियो को पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और यदि आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि हम इसमें ऐसे ही ज्योतिष और वास्तु वीडियो लेके आते रहते हैं। धन्यवाद।